हेलो बच्चों, let's read this question. So the question here is, when a horse pulls a cart, according to Newton's third law, the cart also pulls the horse with an equal and opposite force. What causes the motion of the horse, cart and the whole system as a whole? Okay, so देखो बेसिकली आपने भी सोचा होगा कि जब आपका कोई cart है, लेट्स से ये आपका cart है, ठीक है, और इसको एक हॉर्स पुल कर रहा है, लेट्स से ये आपका हॉर्स है आगे, ओके, और ये हॉर्स इस cart को पुल कर रहा है। सो जितनी फोर्स, Newton's third law क्या कहता है कि जितनी फोर्स ये हॉर्स आपका cart पे लगा रहा है, अगर ये फोर्स लेट से cart को एफ फोर्स से आगे खींच रहा है, तो ये cart भी तो हॉर्स को एफ फोर्स से पीछे की तरफ खींच रहा होगा ना। तो फिर ये मोशन हो कैसे रहा है, ये दोनों, ये जो cart और ये हॉर्स है, ये पूरा सिस्टम आगे की तरफ किस तरीके से जा रहा है, राइट। सो ये आपको एक्सप्लेन करना है। सो देखो की कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्या है, की कॉन्सेप्ट जो यहाँ पे यूज़ होने वाला है, सबसे पहले एक तो आपको एफबीडी समझ में आना चाहिए कि दोनों जो बॉडी है उनके ऊपर क्या-क्या फोर्सेस यहाँ पे लग रही हैं, ठीक है, और बाकी आपको फ्रिक्शन फोर्स का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए। तो देखो सबसे पहले अगर हम एफबीडी देखें और दोनों बॉडीज़ के ऊपर अलग-अलग फोर्सेस को ज़रा देखें कौन-कौन सी फोर्सेस लग रही हैं। सबसे पहले अगर हम cart को देखें तो cart का कुछ ना कुछ वेट होगा जो इस पे नीचे की तरफ एक्ट कर रहा होगा, let's say this is M G, ठीक है, और ग्राउंड से इसके ऊपर एक नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा, let's say this is N one, okay. और देखो ग्राउंड से इस cart को, इसके मोशन को रेजिस्ट करने के लिए एक फ्रिक्शन फोर्स लग रही होगी जो कि इसे पीछे की तरफ खींच रही होगी, let's say this is F one, okay. So this is the friction force on cart due to this ground, okay. और एफ फोर्स इसको आगे की तरफ खींच रही है जो कि इस पे लगा रहा है कौन, ये हॉर्स लगा रहा है। सो बेसिकली ये चार फोर्सेस इस cart के ऊपर वर्क कर रही हैं। अब आप देख सकते हो जो नॉर्मल फोर्स है और ये वेट है, ये तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो वर्टिकल डायरेक्शन में इनका कोई भी मोशन नहीं हो रहा है, राइट। लेकिन जो भी मोशन होने वाला है वो इस एफ और इस फ्रिक्शन फोर्स की वजह से होने वाला है। अब ऐसे हम फ्री बॉडी डायग्राम अगर इस हॉर्स का देखें तो हॉर्स पे एक एफ फोर्स पीछे की तरफ लग रही है जो कि cart इस पे लगा रहा है due to Newton's third law, ठीक है। इसके अलावा इसका भी सेम इसी तरीके से कुछ ना कुछ मास रहा होगा तो वेट नीचे की तरफ एक्ट कर रहा होगा, नॉर्मल ऊपर की तरफ, let's say this is N two, तो ये नॉर्मल इस वेट को कैंसिल आउट यहाँ पे कर रहा होगा क्योंकि वर्टिकल डायरेक्शन में कोई भी मोशन नहीं हो रहा है, मोशन हॉरिजॉन्टल हो रहा है। लेकिन ये हॉर्स भी तो जो आपकी धरती है उसको पीछे की तरफ धकेल रहा है ना, तभी तो ये इसको आगे खींच पा रहा है। तो ये क्योंकि इस धरती पे पीछे की तरफ एक फोर्स लगा रहा है तो यहाँ ग्राउंड से इसको एक रिएक्शन फोर्स मिल रही है आगे की तरफ, ठीक है। और इस रिएक्शन फोर्स को लेट से हम बोल देते हैं आर।
तो ये इस आर की वजह से आगे की तरफ मूव कर पाता है, जो कि ग्राउंड इसको दे रहा है ये आर, ठीक है। सो, बेसिकली जो हमारा मोशन होने वाला है हम अब आराम से समझ सकते हैं। अगर हम इस cart के लिए देखें, मोशन कब होगा, जब आपकी एफ जो है वो ग्रेटर देन होगी आपकी फ्रिक्शन फोर्स से, राइट। और horse का मोशन कब होगा, जब ये आपकी जो रिएक्शन फोर्स इसको मिल रही है ग्राउंड से, ये ग्रेटर देन होगी आपकी एफ से, राइट। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो आपका मोशन हो जाएगा। अब देखो एफ तो एक दूसरे को कैंसिल आउट करनी है। अगर आप इस पूरे सिस्टम को एज अ होल देखो तो बीच में एफ एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रही है, तो बेसिकली आपकी जो आर है उसको ओवरकम करना है इस फ्रिक्शन फोर्स को। तो अगर आप इन दोनों को कंबाइन भी कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा यहाँ से कि आपकी जो रिएक्शन फोर्स आपको मिल रही है horse को, वो ग्रेटर देन होनी चाहिए the friction force on this cart. अगर ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो जाती है, यानी कि horse जो है वो ग्राउंड से इतनी रिएक्शन फोर्स प्राप्त कर लेता है कि वो इसकी फ्रिक्शन फोर्स को ओवरकम कर सके, सो ये मोशन जो है पॉसिबल हो जाएगा, ठीक है। और इसी की वजह से जो आपकी बैलगाड़ी है या आपकी जो घोड़ा गाड़ी है वो आगे की तरफ जा पाती है because of this reaction force. So I hope you understand this concept. Good luck.